नमस्ते, मैं हूँ acharya pratishtha. आप सभी से ढेर सारी रिक्वेस्ट हमें प्राप्त हुई कि आचार्य जी वज़न घटाने की तो बहुत बात हो रही है, वज़न बढ़ाने के लिए कुछ बताइए। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हम खाते तो बहुत हैं फिर भी हमारा वज़न नहीं बढ़ता। कुछ का कहना ये है कि हमें भूख ही नहीं लगती, कुछ का कहना ये है कि हमें भूख भी लगती है पर फिर भी हमसे खाया नहीं जाता। कारण कुछ भी हो, निवारण आज के इस वीडियो में छुपा हुआ है। अगर आपको भी लगता है कि आप वज़न बढ़ाना चाह रहे हैं पर किसी न किसी कारणवश वज़न नहीं बढ़ा पा रहे, तो आज का वीडियो निश्चित रूप से आपके लिए है। सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि वज़न ना बढ़ने के कारण क्या-क्या होते हैं। हम WeightGain करना चाह रहे हैं पर नहीं कर पा रहे, उसके ढेर सारे कारण होते हैं। पहला कारण ये है कि या तो हम बहुत अधिक एक्सरसाइज कर रहे हैं या हम बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं कर रहे। बिल्कुल सही सुना आपने, बिल्कुल एक्सरसाइज ना करना भी वज़न बढ़ने का एक कारण होता है, वज़न ना बढ़ने का एक कारण होता है। क्योंकि जनरली हम सोचते हैं अरे मैं तो बहुत पतला हूँ, मुझे तो वज़न बढ़ाना है, मैं कैलोरीज बर्न करूँगा, एक्सरसाइज करूँगा तो वज़न और घट जाएगा, पर ऐसा होता नहीं है। हमें ये देखना है कि हम एक बैलेंस्ड लाइफस्टाइल जिए। तो पहला रीज़न, या तो आप बहुत अधिक एक्सरसाइज कर रहे हैं या आप बिल्कुल एक्सरसाइज नहीं कर रहे। दूसरा रीज़न हो सकता है आपका डायबिटीज़। डायबिटीज़ के केस में कई बार कुछ पेशेंट्स बहुत अच्छे से खाते हैं, खूब खाते हैं, लेकिन उनका वज़न नहीं बढ़ता। तीसरा रीज़न हो सकता है आपका थायराइड। थायराइड में भी क्योंकि हाइपरथायराइड, हाइपोथायराइड, थायराइड एक बढ़ाता है आपके वज़न को, एक आपके वज़न को घटाता है। एक कारण ये भी हो सकता है कि आपका पेट अच्छे से साफ़ नहीं होता, आपको कॉन्स्टिपेशन है और ऐसे में आपका वज़न नहीं बढ़ रहा है क्योंकि शरीर में जो मल इकट्ठा हुआ है वो बाहर नहीं जा रहा है। कारण कुछ भी हो, जैसा हमने कहा निवारण योग में छुपा है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसे बहुत आसान से तरीके जिनको अपना करके आप अपना वज़न बढ़ा सकते हैं। सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो ये कि आपको जंक फूड पूरी तरह से बंद कर देना है। ये एक बहुत बड़ा मिथ है कि जंक फूड खाने से वज़न बढ़ता है, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। वज़न भले ही आपका थोड़ा बहुत बढ़ जाए, पर इसके बाद होने वाली समस्याएं इतनी क्रिटिकल होती हैं कि आप उसका अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। तो अगर आप वज़न बढ़ाने के लिए जंक फूड का सेवन कर रहे हैं तो रुक जाइए और उसे पूरी तरह से बंद कर दीजिए। जंक फूड नहीं खाना, लेकिन हमें हेल्दी कार्ब्स लेने हैं। हेल्दी कार्ब्स में आता है शकरकंदी, स्वीट पोटैटो, आलू का सेवन हमें करना है। ये सब चीज़ें अपनी डाइट में ऐड करें। दूसरा काम, आपको दूध और दूध से बनी चीज़ों का सेवन करना है। आप खीर का सेवन करें, आप मलाई का सेवन करें, आप दूध का सेवन करें, पनीर का सेवन करें, दही का सेवन करें, ये अपनी डाइट में बढ़ा दीजिए। तीसरा काम आपको ये करना है कि आपको कुछ हेल्दी प्रोटीन्स लेने हैं। और प्रोटीन की जब हम बात करते हैं तो अक्सर हिंसक प्रोटीन के विषय में लोग सोचने लगते हैं जो किसी को दुख देकर, दर्द देकर प्राप्त होता है, पर वो प्रोटीन हमें नहीं लेना। हमें कौन सा प्रोटीन लेना है? आप प्रोटीन्स में क्या ले सकते हैं? आप एक शाम का समय निर्धारित कर सकते हैं जिसमें आपको चना और मूंगफली का सेवन करना है। मूंगफली प्रोटीन में भी हाई होती है, रिच प्रोटीन भी होता है और उसमें फैट्स भी होते हैं, इसलिए वो आपके वज़न को बढ़ाने में भी बहुत इफ़ेक्टिव होती है। तो आप चने का सेवन कर सकते हैं, मूंगफली का सेवन कर सकते हैं, पनीर का सेवन कर सकते हैं, ब्रोकली का सेवन कर सकते हैं, दालों का सेवन कर सकते हैं। ये कुछ ऐसे हेल्दी प्रोटीन ऑप्शंस हैं जिनको आप अपनी डाइट में जोड़ेंगे तो आप देखेंगे कि बहुत बहुत लाभकारी है। एक चीज़ जो हम अक्सर अपने सभी विद्यार्थियों को कहते हैं कि भोजन से पहले पानी ज़रूर पिएं, लेकिन अगर आप वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो आप भोजन से पहले पानी ना पिएं। अगर आप भोजन से पहले पानी नहीं पिएंगे तो ये आपकी भूख को बढ़ाता है और आप अच्छे से भोजन कर सकते हैं। जब आप भोजन करने बैठते हैं तो बड़ी प्लेट इस्तेमाल करें, यूज़ अ बिगर प्लेट। ऐसा करने से हम ज़्यादा खाना खाते हैं, ये एक साइकोलॉजिकल फैक्ट है। एक्सरसाइज रेगुलरली करें, चाहे वॉक करें, योगाभ्यास करें, डांस करें, पर कोई एक फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज ज़रूर ज़रूर नियमित रूप से करें, क्योंकि ये आपके वज़न को बढ़ाने में बहुत लाभ करते हैं। तो रामबाण नुस्खा ये है कि आप एक ग्लास दूध लीजिए और उसमें छोटे-छोटे केले के पीसेस काट करके डाल लीजिए, और अगर आप अपने दिन की शुरुआत फर्स्ट मील अगर आप ये लें, निश्चित रूप से आपका वज़न घटेगा। बनाना शेक नहीं पीना है, बनाना शेक भी वज़न बढ़ाता है, बट दूध में छोटे-छोटे बनाना के पीस काट करके डालने हैं, थोड़ा शहद डाल लीजिए उसमें, और फिर इसको आप जो है ऐसे, यानी दूध भी चबा रहे हैं और केला भी चबा रहे हैं। ये एक बहुत इफ़ेक्टिव वे है वज़न बढ़ाने का। दूसरा तरीका, इसी प्रकार से दूध में आप आम डाल सकते हैं, क्योंकि लेकिन अब तो आम का सीज़न नहीं है। जब आम का सीज़न है तब आप छोटे-छोटे पीसेस आम के काट करके डाल सकते हैं। मैंगो शेक भी वज़न बढ़ाता है, लेकिन जो आप कटे हुए पीसेस दूध में डाल करके खाते हैं ये ज़्यादा वज़न बढ़ाता है। एक अंतिम काम ये कि आप चेक करें कि आपको कॉन्स्टिपेशन तो नहीं है। अगर है तो पहले कॉन्स्टिपेशन का इलाज करें और उसको कैसे हील करना है वो वीडियो हमने ऑलरेडी साझा की थी, हम अभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक साझा कर देंगे। आप नियमित रूप से पहले उन अभ्यासों को करके अपना कॉन्स्टिपेशन ठीक करें। अपनी डाइट में नट्स को ऐड करें, किशमिश, काजू, बादाम, अखरोट, ये खूब अच्छी मात्रा में खाइए। बहुत ज़्यादा बादाम काजू मत खाइए, वो कोलेस्ट्रॉल बहुत हाई होता है उसमें, लेकिन बादाम, अखरोट और किशमिश इनको अपनी डाइट में ऐड कीजिए। जाते जाते एक चीज़ और ज़रूर समझ लीजिए, जौ के घाट की खीर। जौ के घाट की खीर एक ऐसी चीज़ है जो निश्चित, जैसे हमने कहा वो केला और दूध आपका वज़न बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा, जौ के घाट की खीर भी वज़न निश्चित रूप से बढ़ाती है। तो अगर आप अपना वज़न बढ़ाना चाहते हैं तो जौ के घाट की खीर का सेवन आज से ही शुरू कर दीजिए। घर पर ही आप इसे बहुत आराम से बना सकते हैं और ये छोटे-छोटे से काम करके आप अपना वज़न बढ़ा सकते हैं। अगले वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि किस प्रकार से आप क्या योगाभ्यास करें जिससे कि आपका WeightGain हो, आप अपना वज़न बढ़ा सकें।